हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं माहिरा और आप देख रहे हैं Indian Zaiqa. आज हम बनाएंगे चटपटा चना आलू की सब्ज़ी और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं। चना बनाने के लिए सबसे पहले हम कुकर लेंगे। कुकर गर्म होने के बाद दो कप सरसों का तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद दो हरी इलायची डालेंगे, तीन लौंग डालेंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे, एक बड़ी इलायची डालेंगे, थोड़ा सा जावित्री का टुकड़ा डालेंगे, दो तेज पत्ता डालेंगे, दो बड़े साइज़ के प्याज डालेंगे, एक छोटा चम्मच ज़ीरा डालेंगे। अब हम इन सबको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। चार से पाँच छोटे आलू डालेंगे। एक से दो मिनट तक आलू को भून लेंगे। ये देखिए आलू भुन गया है। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसको भी एक से दो मिनट तक भून लेंगे। 250 ग्राम हमने चना लिया है। चना को हमने चार से पाँच घंटे के लिए पानी में रख दिया था। एक से दो मिनट तक चने को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए चना भुन गया है। एक छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे,
एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे।
टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। कलर अच्छा आने के लिए एक छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च डालेंगे। एक से दो मिनट तक मसाले को चलाते हुए भून लेंगे। मसाले को हम मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। ये देखिए मसाले भुन गए हैं। अब हम दो चम्मच चना निकाल लेंगे।
और इसको पीस लेंगे। दो मीडियम साइज़ के टमाटर डालेंगे। टमाटर को हम सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। अब हम पीसा हुआ चना डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जिस मिक्सर में हमने चने को पीसा है, उसको धोकर पानी डालेंगे और एक कप पानी और डालेंगे। एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। पाँच से छः हरी मिर्च डालेंगे। चार से पाँच सीटी लगा लेंगे। ये देखिए सीटी लग गई है। ये देखिए चना और आलू सॉफ्ट हो गया है। ये देखिए चना आलू की सब्ज़ी तैयार है। चना आलू बनाने में बहुत आसान है, खाने में और भी जायकेदार है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। आप इसे दाल चावल या रोटी के साथ खा सकते हैं। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।